Hello everyone, hope you all are doing great. तो आज का टॉपिक हमारा है PHYLUM ARTHROPODA. ये वो एनिमल्स होते हैं जिनके पास होते हैं जॉइंटेड लेग्स एंड अपेंडेजेस। तो इसको हम आज स्टार्ट करेंगे, इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हम आज पढ़ेंगे। PHYLUM ARTHROPODA, इसके अंदर जो आते हैं इंसेक्ट्स आते हैं, क्रस्टेशियंस, उसका एग्जांपल है क्रैब्स, आर्चनिड्स, तो उसका एग्जांपल है स्पाइडर्स। तो ये सारे बिलोंग करते हैं PHYLUM ARTHROPODA के अंदर। तो इसकी स्पीशीज़ जो है वो है 9 लाख स्पीशीज़। तो कुछ बुक्स दिखते हैं 11 लाख स्पीशीज़ भी। तो सबसे ज़्यादा स्पीशीज़ PHYLUM ARTHROPODA के अंदर ही पाए जाते हैं। Found in every habitat on earth, ये हर एक हैबिटेट के अंदर पाए जाते हैं, चाहे वो स्नोई एरिया हो, इनसाइड सॉइल के अंदर, फ्रेश वाटर के अंदर, समंदर के अंदर पाए जाते हैं। ये एक्ट करते हैं एज एक्टोपैरासाइट्स, इंडोपैरासाइट्स। तो यानी कि हर एक हैबिटेट के अंदर ही पाए जाते हैं। Arthropods make up 82% of all living things. जो भी लिविंग थिंग्स है दुनिया के अंदर, उसमें से इसकी परसेंटेज जो है आर्थ्रोपोडा की वो है 82%। तो यहाँ से पता चलता है कि इनकी जो पॉपुलेशन है वो बहुत ही ज़्यादा है, इट्स 82%। ये होते हैं सॉलिटरी और गिगेरियस। सॉलिटरी का मतलब होता है यहाँ तो अकेले रहते हैं, और गिगेरियस का मतलब होता है ये सोशल होते हैं या ये झुंड बनाते हैं, ग्रुप्स में रहते हैं, that is called gregarious. अब देखते हैं बॉडी फॉर्म के बारे में। तो उनकी बॉडी जो होती है वो सेगमेंटेड होती है। इनके जो सेगमेंट्स होते हैं वो एक्सटर्नल होते हैं। जैसे हमने देखा था एनालिडा के अंदर, वहाँ पे एक्सटर्नल भी था सेगमेंट, इंटरनल भी था वहाँ पे। तो यहाँ पे सेगमेंट जो होते हैं वो बाहर ही होते हैं, और यहाँ पे सेगमेंट जो होते हैं बॉडी के, वो बॉडी के पार्ट्स बनाते हैं। जैसे आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, आंट जो है इसकी बॉडी के तीन हिस्से यहाँ पे, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। तो याद रखना आप, तो यहाँ पे तीन रीजन्स है। कुछ ऐसे स्पीशीज़ भी होते हैं उनका हेड और थोरेक्स जो होता है वो फ्यूज्ड होता है। उस टर्म को हम कहते हैं वहाँ पे that is called, उस फ्यूज्ड रीजन को कहते हैं वहाँ पे सेफेलोथोरेक्स। जैसे यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे प्राण है और क्रैब है, इनके दो ही पार्ट्स होते हैं, एक को बोलते हैं सेफेलोथोरेक्स और दूसरा जो होता है एब्डोमेन होता है। तो आंट के तीन रीजन है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन, और प्राण के दो रीजन है, cephalothorax that is the fused head and thorax, और इनका होता है एब्डोमेन। और हेड जो होता है उसके अंदर माउथ पार्ट्स होते हैं, सेंस ऑर्गन्स होते हैं, एंटेना होता है present. Exoskeleton protection, hard covering outside of ectoderm made from chitin, protects organs, prevents water loss, site of muscle attachment, limits the size as arthropoda can grow heavily. Exoskeleton does not grow once it was formed. Organisms must molt and regrow skeleton to increase size.
देखो एक्सोस्केलेटन जो होता है ये वो स्केलेटन होता है जो बाहर के साइड में होता है प्रेजेंट एनिमल के, और ये प्रोटेक्शन देता है वहाँ पे। और इसका जो एक्सोस्केलेटन होता है ये बना हुआ होता है एक प्रोटीन का, दैट इज़ कॉल्ड काइटिन। और ये काइटिन जो होते हैं ये हार्ड होता है, ये प्रोटेक्शन देता है ऑर्गन्स को टू द इंटरनल ऑर्गन्स, और इसे बचाता है फ्रॉम द वाटर लॉस से। और ये वो जगह होती है जहाँ पे मसल, मसल्स जो होते हैं वो अटैच रहते हैं। इसकी वजह से जो इनकी जो ग्रोथ होती है वो रहती है लिमिट, वरना इंसेक्ट्स बहुत ही बड़े हो सकते हैं, क्योंकि ये इसके अंदर रहता है तो वहाँ पे इनकी ग्रोथ जो रहती है वो लिमिटेड रहती है, ज़्यादा बड़े नहीं हो पाते हैं। और बीच बीच में ये इसको शड भी करते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं मोल्टिंग बोलते हैं या एक डाइसिस बोलते हैं। ये ज़रूरी होता है क्योंकि इसी की वजह से ग्रो कर पाते हैं। जब ये उतरेगा तो उसकी, इसकी साइज़ जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, उसके बाद दोबारा से बनेगा वहाँ पे। अब पढ़ते हैं जॉइंटेड अपेंडेज के बारे में। तो उसकी वजह से ये करते हैं लोकोमोशन, फीडिंग करते हैं और रिप्रोडक्शन कर लेते हैं। तो ये जॉइंट अपेंडेज जो होते हैं ये होते हैं सिंगल ब्रांच भी हो सकता है, उसको बोलते हैं यूनिरेमस, जैसे आपके सामने यहाँ पे डायग्राम के अंदर है ग्रास होपर, तो इसका सिंगल ब्रांच होता है जॉइंटेड अपेंडेज, और दूसरी तरफ यहाँ पे टू ब्रांच दैट इज बायरेमस। तो यहाँ पे एग्जांपल है क्रस्टेशियंस, तो उसमें आप याद रखना कि क्रैब्स जो होते हैं उसके वो सीजर जैसे हाथ जैसे होते हैं, जिसकी वजह से वो चीज़, चीज़ों को पकड़ लेता है फीडिंग के दौरान, तो इसी को बोलते हैं बैरामस। तो इसमें टू ब्रांच होते हैं, यूनिरेमस में होता है सिंगल ब्रांच और बैरामस में होता है टू ब्रांच। बॉडी टाइप और द सिमेट्री इनकी होती है बायलेटरल, तो उसके टू लेटरल साइड्स इक्वल होते हैं, mirror image to each other. Body organisation है ट्रिप्लोब्लास्टिक, तीन जर्म लेयर्स होते हैं, ectoderm, endoderm and mesoderm. Body cavity, coelom, fluid fluid cavity fully lined by mesoderm. तो इसका यहाँ पे सिलोम जो होता है वो ट्रूली होता है and it's lined by the mesoderm. तो ये होते हैं ट्रू सिलोमेट्स। तो सिलोम के साथ यहाँ पे एक और टर्म भी आती है हीमोसील। तो वो समझते हैं वो क्या होता है। देखो इसका जो ब्लड जो होता है उसको हम हीमोलिम्फ कहते हैं, वो हार्ट से आता है, क्योंकि इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो ओपन टाइप होता है, वो चला जाता है बॉडी के स्पेस के अंदर और वहाँ पे वो फिलअप हो जाता है, तो वहाँ पे जो सीलूम बन जाता है उसी को बोलते हैं हीमोसील। तो आप यहाँ पे हार्ट जो है वहाँ से ब्लड बाहर निकल रहा है और बॉडी के जो यहाँ पे ऑर्गन के स्पेस जो यहाँ पे है तो उसमें वो जमा हो रहा है, तो इस कैविटी को बोलते हैं यहाँ पे haemocoel. Digestive system, it is complete, having two openings, one is mouth and the other is anus, और दोनों होते हैं सेपरेट। स्पेशलाइज्ड बाय सेगमेंटेशन, तो इसकी डाइजेस्टिव सिस्टम में हिस्से होते हैं, सेगमेंट्स होते हैं अलग अलग से। स्पेशलाइज्ड माउथ पार्ट, और माउथ पार्ट भी होते हैं स्पेशलाइज्ड, वो अलग अलग काम करते हैं। जस्ट लाइक द चिलीरिया के अंदर होते हैं पर्सिंग और सकिंग टाइप, और मैंडिबल जो होते हैं वो करते हैं बाइटिंग और च्यूइंग।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एलिमेंट्री कैनाल के यहाँ पे थ्री पार्ट्स होते हैं। फोर गट, जिसको एक और नाम बोलते हैं स्टोमोडियम, मिड गट और मेसेंटेरॉन एंड हाइंड गट और प्रोक्टोडियम। तो ये तीन पार्ट्स होते हैं एलिमेंट्री कैनाल के। तो एलिमेंट्री कैनाल का फर्स्ट पार्ट जो है माउथ, इसमें मूवेबल अपेंडेजेस होते हैं जिसकी वजह से capturing and ingestion of food कर लेता है। इनकी डाइजेशन जो होती है वो एक्स्ट्रा सेलुलर होती है इनसाइड the digestive tract के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो माउथ, उसके बाद इसके साइड में सलिवरी ग्लैंड्स होते हैं, गैस्ट्रिक का, स्टोमक, इंटेस्टाइन और लास्ट पे यहाँ पे that is the anus. Excretory system इनका होता है वेल डेवलप्ड, इसके अंदर आते हैं अनस जहाँ से वेस्ट बाहर निकलता है, Malpighian tubules, green glands. Malpighian tubules जो होते हैं ये पाए जाते हैं उन फॉर्म्स के अंदर जो टेरेस्ट्रियल होते हैं। ये कलेक्ट करते हैं नाइट्रोजन वेस्ट को और वो बन जाते हैं क्रिस्टलाइन, वो मिल जाते हैं फीकल मैटर के साथ, फिर वो बाहर निकलते हैं थ्रू the अनस से। इसकी वजह से वाटर कंजर्व रहता है बॉडी के अंदर। और दूसरा जो है वह ग्रीन ग्लैंड्स, ये पाए जाते हैं एक्वेटिक फॉर्म के अंदर। ये नाइट्रोजन वेस्ट को कंसंट्रेट करते हैं और फिर वेस्ट को बाहर छोड़ते हैं। एंटेना जो होता है उसके नीचे बेस का जो होता है वहाँ से बाहर निकलता है वेस्ट। तो आप यहाँ पे इस डायग्राम में देख सकते हो माल्फिजन ट्यूब्यूल्स ये पाए जाते हैं मिड गट और हाइंड गट के बीच में होते हैं। तो यही से वेस्ट जो होते हैं नाइट्रोजन वेस्ट कलेक्ट हो जाते हैं, क्रिस्टल फॉर्म के अंदर बन जाते हैं, फिर वो फीकल मैटर से बाहर, फीकल मैटर के साथ ही बाहर चले जाते हैं थ्रू the अनस से। तो यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हो salt, water and nitrogenous waste जो होते हैं ये पास हो जाते हैं into the tubules of the Malpighian. उसके बाद ये चले जाते हैं इनटू the hind gut और यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, पहुँच जाते हैं रेक्टम के अंदर। और यहाँ पे याद रखना रेक्टम के अंदर ये absorption of salt and water हो जाता है। उसके बाद जो यूरिन यहाँ पे सॉलिडिफाई हो जाता है वो along with the faecal matter के साथ वही बाहर चला जाता है थ्रू the cloacal aperture, और हम कह सकते हैं in case of insects there is anus.
और दूसरा है कॉक्सल ग्लैंड, जिसको हम कहते हैं एंटेनल ग्लैंड भी, क्योंकि इसका जो एंटेना के नीचे बेस होता है वहाँ पे खुल जाता है और वहाँ से फिर जो वेस्ट होते हैं वो बाहर चले जाते हैं। तो ये पाया जाता है क्रस्टेशियंस के अंदर। तो क्रस्ट में याद रखना आप, तो एग्जांपल है प्रान। अब देखते हैं रिप्रोडक्शन। तो इसमें जो स्पीशीज़ होते हैं वो डायोशियस होते हैं, या जिनको हम कहते हैं यूनिसेक्सुअल। यहाँ पे मेल्स अलग होते हैं और फीमेल्स अलग होते हैं यहाँ पे, और उनको हम एक्सटर्नली डिस्टिंग्विश भी कर सकते हैं। इनका जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है, जो रहते हैं लैंड के ऊपर, और कुछ एक्वेटिक फॉर्म में भी होता है। और जो बाकी एक्वेटिक फॉर्म के अंदर जो होते हैं उनमें ज़्यादातर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन ही होता है। इनका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, मतलब कुछ बॉडी पार्ट्स इनकी जो होते हैं लिम्स, वो दिखाते हैं रिजनरेशन, लास्ट पार्ट को वो दोबारा से डेवलप कर लेते हैं।
ये अंडर को मेटामॉर्फोस कर लेते हैं, the changing of larva into adult through drastic changes. तो ये कंप्लीट भी हो सकता है, इनकम्प्लीट भी हो सकता है। कंप्लीट तभी होता है जब एग हैच हो जाता है तो लार्वाज निकलते हैं, लार्वा हो जाते हैं चेंज पूपा के अंदर, फिर पूपा बड़ा बड़ा हो जाता है, उसके बाद ये बन जाता है अडल्ट। और दूसरा जो है वो इनकम्प्लीट है। यहाँ पे इनकम्प्लीट तभी होता है जब एग चेंज हो जाता है जुवेनाइल के अंदर, फिर जुवेनाइल चेंज हो जाते हैं इनटू द अडल्ट के अंदर। तो यहाँ पे हम एग्जांपल लेते हैं बटरफ्लाई का। तो यहाँ पे बटरफ्लाई जो होती है दे आर द डायोशियस, तो मेल्स अलग और फीमेल्स अलग होते हैं, वो दोनों मिल जाते हैं ड्यूरिंग कॉपुलेशन के अंदर। उसके बाद इनकी फर्टिलाइजेशन होती है इंटरनल। उसके बाद फीमेल जो होती है दे प्रोड्यूस द एग्स, और फिर एग्स में छोटे छोटे लार्वाज निकलते हैं, यंग लार्वा। उसके बाद लार्वा जो होते हैं वो फीडिंग करते हैं ऑन द लीव्स के ऊपर, फिर खाते रहते हैं लीव्स। उसके बाद वो बड़े हो जाते हैं, बन जाते हैं ओल्डर लार्वा। फिर उसके बाद अपने आप को एक कवर के अंदर बंद करते हैं वो, दैट इज़ कॉल्ड क्राइसेलिस। उसके बाद इसके विंग्स आ जाते हैं, ये डेवलप हो जाता है। उसके बाद ये बाहर निकलते हैं फ्रॉम द क्राइसेलिस, क्राइसेलिस से। तो उसके बाद ये रिजेंबल करता है एक अडल्ट बटरफ्लाई के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि डेवलपमेंट जो यहाँ पे वो इनडायरेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे लार्वा प्रेजेंट है। तो कुछ और स्पीशीज भी आप यहाँ पे देख सकते हो, फ्लीज है, फ्लाइज है।
एंड वास्पस। तो स्कॉर्पियन जो होते हैं वो होते हैं ovoviviparous. Nervous system. Nervous system consists of a double ventral nerve cord, an anterior brain and several ganglia. तो इसका नर्वस सिस्टम में तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं। एक तो इसका होता है डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड, और इसका दूसरा होता है एंटीरियर ब्रेन। तो ब्रेन को हम एक और नाम भी कहते हैं यहाँ पे सुप्राफेरेंजियल गैंग्लिया, और इसके होते हैं सेवरल गैंग्लिया। और इस गैंग्लिया जो होते हैं थोरेक्स रीजन में भी होते हैं और एब्डोमेन रीजन के अंदर भी होते हैं। जहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं उस पार्ट को ये कंट्रोल करते हैं। तो गैंग्लिया जो होते हैं they act as control centers for the body sections in which they are located. तो इसके अलावा नर्वस सिस्टम के अलावा जो यहाँ पे होता है प्रेजेंट वो होते हैं स्पेशलाइज्ड सेंसरी ऑर्गन्स। उसमें एंटेना होता है जिसकी वजह से ऑर्डर जो होता है वो महसूस कर लेता है, ये परसीव करते हैं ये। कंपाउंड आइज एंड ओसिली, इनसे ये देख लेते हैं। और जो कंपाउंड आइज होते हैं यहाँ पे डायग्राम में आप देख सकते हो आइज, इसमें छोटे छोटे यूनिट्स होते हैं, उनको कहते हैं ओमेटीडिया। और उसके बाद ऑल फैक्ट्री ऑर्गन्स भी होते हैं जिसकी वजह से ये परसीव कर लेता है स्मेल।
रेस्पिरेशन, आर्थ्रोपोडा के अंदर जो रेस्पिरेशन होती है वो होती है through gills in aquatic forms के अंदर। और टेरेस्ट्रियल जो होते हैं उनके पास बुक लंग्स होते हैं लाइक द आर्चनीडियाज, स्पाइडर्स और स्कॉर्पियंस। और जो बाकी होते हैं टेरेस्ट्रियल उनमें ट्राइचिया होता है, स्पाइरेकल्स छोटे छोटे पोर्स होते हैं बॉडी के प्रेजेंट साइड में, तो वहाँ से एयर जो होता है वो एंटर कर लेता है अंदर। तो ये ऑर्गन्स होते हैं आर्थ्रोपोडा के अंदर जो करते हैं मदद रेस्पिरेशन के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो book lungs. Book lungs are stalked fold of tissue with air pockets to between the folds. Gas are exchanged between blood and air across the tissue. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसके जो यहाँ पे लंग्स होते हैं they are just like the pages of the books. तो ये एयर इंटर कर लेता है यहाँ पे, उसके नीचे ब्लड वेसल्स होते हैं, तो यहाँ पे एयर डिफ्यूज़ हो जाता है ब्लड के अंदर। तो बुक लंग्स जिसमें होते हैं तो उसका एग्जाम्पल याद रखोगे आप, स्पाइडर्स होते हैं, स्कॉर्पियंस होते हैं, they belong to the Arachnida, तो इनके पास बुक लंग्स होते हैं। अब हम दूसरा देखते हैं दैट इज़ द ट्राइचिया। तो ट्राइचिया जो होते हैं वो इंसेक्ट्स के अंदर होते हैं। तो आपके सामने यहाँ पे एक कॉकरोच है, तो इसकी बॉडी के छोटे छोटे पोर्स होते हैं एब्डोमेन रीजन के अंदर, तो वहाँ से एयर इंटर कर लेता है। उसके बाद छोटे छोटे ब्रांचेस बन जाते हैं, तो उनकी वजह से पूरी बॉडी में एयर डिफ्यूज़ हो जाता है। तो trachea refers to a system of tubules that takes air through opening called spiracles. The tubules carry oxygen directly to tissues throughout the body. Circulatory system, इनका सर्कुलेटरी सिस्टम जो होता है वो ओपन टाइप होता है। तो यहाँ पे ब्लड जो होता है वो पास हो जाता है directly into the open spaces. उन स्पेस को कहते हैं साइन्यूसिस, और ये अराउंड करते हैं टिश्यूज़ को। तो blood pumped by heart to sinuses around tissues. तो यहाँ पे ब्लड जो होता है वो हार्ट से चला जाता है और पहुँच जाता है साइन्यूस के अंदर, जो स्पेस होते हैं अराउंड द टिश्यू वहाँ पहुँच जाता है। तो यहाँ ब्लड जो होता है वो ब्लू कलर का होता है due to the presence of copper. तो यहाँ पर रेस्पिरेटरी पिगमेंट जो होता है इसको बोलते हैं हीमोसायनिन। तो आप इस डायग्राम से देख सकते हो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। तो हार्ट ब्लड पंप कर लेता है तो पहुँच जाता है यहाँ पे इनटू द साइन्यूसिस। तो यहाँ पे साइन्यूस के अंदर जो टिश्यूज़ होते हैं वो बात करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ब्लड को बोलते हैं हीमोलिम्फ। यहाँ पे ब्लड वेसल बहुत ही कम होते हैं आर्थ्रोपोडा के अंदर, और हार्ट जो होता है उसमें मैनी चैम्बर्स होते हैं और ये ट्यूबुलर हार्ट होता है।
इकोलॉजिकल रोल देखते हैं लास्ट पे आप। प्रीडेटर्स प्री कुछ होते हैं प्रीडेटर्स यहाँ पे, कुछ प्री पैरासाइट्स भी होते हैं बहुत सारे, वेक्टर्स होते हैं जो डिजीज़ को फैलाते हैं, लाइस, टिक्स, मॉस्किटोज ये एक्ट करते हैं as a food resource like the prawns, like the crabs. Agriculture pests होते हैं, लोकास्ट्स, कैटरपिलर्स, बीटल्स। लोकास्ट जो है आज इंडिया के अंदर भी आए हैं, तो मोस्टली डेजर्ट लोकास्ट होते हैं जो अफ्रीका से आते हैं। इसकी वजह से फसल जो होती है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। जो आर्थ्रोपोडास होते हैं एक्ट करते हैं as a pollinators like bees, butterflies, produce करते हैं हनी, सिल्क, मेडिसिनल यूज़ इनका जो है वो पी पोलन और क्रैब ब्लड इसका मेडिसिनल यूज़ होता है। तो यहाँ पे इसको ख़त्म करते हैं आप PHYLUM ARTHROPODA को।